Hello friends, welcome to my channel Dhartii's recipe. Friends, कभी-कभी हमें चटपटा खाने का मन हो जाता है और घर पे इंस्टेंट कुछ बनाना है, तो उसके लिए आज मैं रेसिपी लेके आई हूँ, लेके आई हूँ इंस्टेंट पापड़ी चाट। पापड़ी चाट बहुत ही फेमस चाट आइटम में से एक है, तो आज हम बनाते हैं पापड़ी चाट। फ्रेंड्स, पापड़ी चाट बनाने के लिए बहुत सारी सामग्री लगती है, लेकिन मोस्टली हमारे घर पे अवेलेबल रहती है ऐसी ही सामग्री है। बॉइल्ड पोटैटो है, तीखा ग्रीन वाला चटनी है, ये चना है बॉईल किया हुआ जिसे मैंने पहले से ही भिगो के रखा था और नमक के साथ इसे बॉईल कर दिया है। ये एकदम ही बॉईल नहीं होना चाहिए कि एकदम मैश हो जाए, लेकिन हमें आखा दाना उसका लगेगा, तो वही हिसाब से हमें बॉईल करना है। स्प्राउट किया हुआ मूंग है जिसे मैंने हल्दी और नमक के साथ पानी में ही बॉईल कर लिया है। मीठा चटनी है, दही है फेंटा हुआ, दाड़म के दाने हैं, धनिया है, सेव है और सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स है पापड़ी। पापड़ी फ्रेंड्स सेव पूरी का पूरी भी ले सकते हैं आप, या तो फिर मैदे और रवा मिक्स करके उसमें थोड़ा काली मिरी का पाउडर और नमक ऐड करके इसे हम बनाते हैं और एकदम ही फरसी, एकदम ही सॉफ्ट पूरी बनती है। तो ऐसी ही पापड़ी चाट के लिए हमें पूरी लगेगी। उसके साथ लगेगा चाट मसाला, काला नमक, लाल मिर्च और नमक। तो आइए बनाते हैं फटाफट पापड़ी चाट। सबसे पहले हम पापड़ी को थोड़ा सा क्रम्बल करेंगे, एकदम चूरा नहीं करना है, थोड़े बहुत मोटे-मोटे दाने भी होने चाहिए। तो पापड़ी को क्रम्बल करके मैंने रेडी रखा है। उसके ऊपर थोड़े इसके आलू, बॉईल किया हुआ आलू का पीसेस, छोटा-छोटा टुकड़ा मैंने करके रेडी रखा है आलू को। थोड़ा सा चना, चना और मूंग वैसे डालते नहीं हैं, लेकिन थोड़ा हेल्दी बनाने के लिए मैंने इसमें ऐड किया है। अगर आप अवॉइड करना चाहते हैं तो अवॉइड भी कर सकते हैं। ये है स्प्राउटेड मूंग बॉईल किया हुआ। इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रिंकल कर लेंगे नमक। पापड़ी में ऑलरेडी नमक है, इसीलिए हम थोड़ा सा ही नमक ऐड करेंगे। चाट मसाला, काला नमक और बस अभी टाइम है चटनी। चटनी हम अपने टेस्ट के हिसाब से, तीखा मीठा आपको जो हिसाब से पसंद है वैसे ही ग्रीन चटनी ऐड करिए, स्वीट चटनी ऐड कीजिए।
सिंपल असेंबल ही है पापड़ी चाट। आप पहले से ही पापड़ी बना के रख दीजिए, अगर गेस्ट घर पे आ गए और फटाफट आपको कुछ बनाना है तो आप ये सर्व कर सकते हैं। इसके ऊपर हम ऐड करेंगे ठंडा ठंडा फेंटा हुआ दही। दही में मैंने कुछ नहीं डाला है बिकॉज़ हम मीठा चटनी, तीखा चटनी ऐड कर रहे हैं, इसीलिए दही प्लेन है, लेकिन सिर्फ फेंट के उसे क्रीमी कर लिया है। उसके ऊपर वापस हम ग्रीन चटनी, मीठा चटनी, हल्का सा नमक, चाट मसाला, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया और लास्ट में गार्निशिंग के लिए दाड़म के दाने। फ्रेंड्स, एकदम ही टेस्टी, एकदम ही यम्मी प्रेजेंटेशन के साथ हमारा रेडी हो गया है। और अभी हम इसे राउंड में सेव डालेंगे ताकि जो सेव है वो हमारे दही के साथ एकदम मैश ना हो जाए और हमारा प्रेजेंटेशन भी बहुत ही अच्छा लगे। तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारी दही पापड़ी चाट।
तो फ्रेंड्स, देखा ना आपने कितनी झटपट से एकदम ही फटाफट असेंबल हो जाती है dahi papdi chaat. खाने में भी उतनी ही टेस्टी लगेगी और आपको भी बहुत पसंद आएगी। आपके घर पे आने वाले मेहमान को, बच्चों को, सबको पसंद आने वाली चीज़ है ये। तो देखते रहिए मेरा चैनल Dhartii's Recipes. लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आपको ऐसे ही मेरे वीडियो जल्द से जल्द मिल पाए। और हाँ फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट शेयर करना भूलिएगा नहीं। Thank you.